जाइन दोस्तों मेरा नाम है सत्यमकर्षप और आपका हमारे चैनल हेनमन होम्यो हॉल में बहुत बहुत स्वागत है तो आज हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं वेट लॉस के बारे में तो उसके लिए बहुत ही अच्छा हम्योपेथिक प्रोड़क्ट एवेलेबल है जो कि है फाइटो लगका बैरी हम्योपेथिक टेबलेट तो इसकी क्या डोस है और कौन-कौन इसको ले सकता है क्या इसके कोई साइड इफेक्ट है और कब-कब इसको लेना है तो इसके लिए इसकी पूरी जानकारी के लिए इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा तो हम बात कर रहे हैं फाइटो लगका हम्योपेथि टेबलेट के बारे में जो विल्मर शॉवी डॉक्टर विल्मर शॉवी एक हम्योपेथिक कंपनी है उसका प्रोड़क्ट है इसफिरणीट बारे में भी बात करूं गा लेकिन वेट के बारे हम तोड़ाग जानता है कि वेट कब कब इंकری्ज होता है पहले तो आपको जानना चाहिए कि आपका वेट इंकری्ज है भी या नहीं कि आप नोर्मल कंडीशन में तो नहीं है किसी किसी को ऐसे ही लगता है कि मैं बहुत जाद हो गई हूँ, मेरा वजन बढ़ गया है लेकिन ऐसा होता नहीं है तो आपको BMI, Body Mass Index पे आपको देखना होगा कि आपका वजन बढ़ा है या फिन नहीं अगर आपका उससे लेवल से उपर है बजन जो नॉर्मल लेवल है तो BMI पे अगर जा रहा है उपर तो इसका मतलब आपका बजन बढ़ा हुआ है आपको बजन घटानी कोशिश जरूर करनी चाहिए जो बजन बढ़ता है उसके में यह आपके जो कारण होता है आप energy intake मतलब calorie का intake बहुत जादा कर रहे है calorie intake जो है अपनी diet में बहुत जादा कर रहे है क्योंकि Indian night वैसे भी calories dense होती है और दूसरी चीज जो है दूसरा कारण है वो है lack of physical activity आप बिल्कुल भी physical activity नहीं करते हैं ऐसी घर पे बैठे रहते हैं या फिर अपने office में बैठे रहते हैं इस वजह से आपका बढ़ गया है तो इसके लिए आपको क्या करना होगा इसके लिए आपको दो चीज़े करनी होगी एक तो अपनी diet से calorie को कम करना होगा जो normal quantity है करो देखी 1500 KCL होती है 1500 होती है उसको आपको लेना होगा उससे जादा नहीं लेना होगा और दूसरी चीज़ चीज़ आपको करनी होगी इंक्रीज फिजिकल एक्टिविटी फिजिकल एक्टिविटी को आपको बनाना होगा रोज सुभा को exercise करनी होगी एक घंटा walking भी अगर आप करते हैं तो वह आपके लिए एनफ है बहुत ही जादा अच्छा है दूसरी चीज़ आपको योगा करना होगा सुभा में योगा क बहुत कम होती है बहुत एनफ few quantities में calories होती है तो आपको vegetable fruit का intake बढाना होगा calorie का intake कम करना होगा और regular basis पर exercise करनी होगी एक बात वर बतना चाहूंगा आपको sweets को भी avoid करना होगा इसमें भी बहुत जादा calories होती है तो sweets की quantity को भी आपको कम करना होगा अब बात करता है phytolakka homeopathic medicine के बारे में ये mainly constitute की गए है weight loss के लिए अब ये weight loss कैसे करती है वो मैं आपको बताता हूँ ये medicine prepare किया जाती है phytolakka plant से जो की North America की native place में पाया जाता है और उसकी berries से इसको prepare किया जाता है तो एक आपकी अच्छा product है weight loss करनी के लिए अब ये product ये mainly किस चीज़ पर work करती है medicine ये हमारे hunger pattern को regulate करती है अगर हमें बहुत जादा पूख लग रही है तो ये उसको regulate करती है हमारे digestion और ingestion को अच्छा करती है ingestion को भी सही करती है और हमारी body को अच्छे से regulate करती है और इसके कई सारे health benefits है तो अगर आप डॉक्टर विल्मर शॉबे का ये product है डॉक्टर विल्मर शॉबे फाइटो लग का berry tablet लेते हैं तो आपका पांच किलो बजन तो एक से दो महिने में बहुत ही आसानी से कम हो जाएगा अगर आप और पांच किलो बजन तो आपको कम हो जाएगा साथ ही साथ आपको ध्यान लखना होगा डाइट का भी ध्यान लखना होगा और exercise का भी अब थोड़ा तो करना ही होगा ना आपको और इस product की बात करें तो ये 140 रुपीज पे इस टाइम में homeopathic medical stores पर available है तो इसके other benefits से हमारे weight loss क करने बें help करता है और साथ ही साथ ये हमारे digestion और ingestion को regulate करता है hunger pattern को ये हमारे regulate करता है इसके doses की बात करें तो आप एक से दो टेबलेट इसकी नई एक टेबलेट दिन में तीन बार सुबा दोपर शाम ले सकते हैं अगर आपको कोई भी query है तो आप कमेंट सेक्शन में मुझ पूछ सकते हैं और आपको अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए और आपको अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिये और अगर आप नए हैं तो नीचे एक सब्सक्राइब का बटन लोगास पर क्लिक कीजिए मिनते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए happy nice day